Hello guys, welcome back to my channel. My name is Parul और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही healthy एंड टेस्टी sandwich की रेसिपी। ये एक वेजिटेबल सैंडविच है। आपके पास घर में जो भी वेजिटेबल अवेलेबल हो या फिर जो भी आपकी फेवरेट वेजिटेबल हो, आप इससे उसको बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने इसमें एक डिप ट्राई की है, वो बना लेते हैं। सबसे पहले इसके लिए मैंने क्या किया था, एक बिग स्पून ऑफ हंकर्ड ली थी और मैंने अप्रोक्सीमेट सेम अमाउंट ही लो फैट पनीर का लिया था, जिसे मैंने घर पे ही बनाया था। फिर इसके बाद मैंने इसमें थोड़ी सी कोरिएंडर लीव्स ऐड करी थी, लेकिन मैंने इसमें four to five mint leaf भी ऐड करी थी। फिर मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया था एक जार में और फिर इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। एक गलती मेरे से हो गई थी कि मैंने जो अपना पनीर था वो क्रम्बल या फिर कुछ भी ग्रेट करके नहीं डाला था, तो मुझे थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगा। अगर आप उसको थोड़ा सा ऐसे करके डालेंगे तो फिर ये ईजिली बन जाएगा। इसके बाद मैंने इसमें इस डिप के अकॉर्डिंगली ही बहुत थोड़ा सा सॉल्ट, थोड़ा सा ब्लैक पेपर और थोड़ा सा चाट मसाला ऐड कर दिया था। फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आपकी ये हंकर्ड जो है वो रेडी हो जाएगी। अब हम इसको एक सेपरेट बाउल में निकाल लेंगे, जिसमें हम इसमें सारी वेजिटेबल्स भी ऐड करने वाले हैं। मैंने उस दिन जो वेजिटेबल्स ली थी, मैंने सिर्फ कैरेट, क्यूकम्बर और ओनियन लिए थे, क्योंकि मैं देखना चाहती थी कि इस डिप के टेस्ट से क्या मैं बहुत कम वेजिटेबल से भी इसको टेस्टी बना सकती हूँ या नहीं। अब हम इन वेजिटेबल के अकॉर्डिंगली इसमें थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करेंगे, लेकिन ध्यान से, क्योंकि हमने डिप में भी थोड़ा सा सॉल्ट ऐड किया है, तो आप इस सॉल्ट का अमाउंट थोड़ा कम ही रखेंगे और थोड़ी सी ही ब्लैक पेपर भी ऐड कर देंगे। दैट्स इट. आपको कोई और मसाला डालने की जरूरत नहीं है, ये ऐसे ही बहुत ही टेस्टी बन जाएगा। फिर इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आप अगर देखें तो मैंने जो अपनी डिप की क्वांटिटी है वो अपने अकॉर्डिंगली रखी है, मतलब मुझे इसी तरीके से पसंद आती है। अगर आपको थोड़ा और क्रीमी सैंडविच चाहिए तो आप अपनी डिप थोड़ी सी ज़्यादा भी बना सकते हैं। ये जितनी भी मैंने क्वांटिटी आपको बताई है वेजिटेबल और डिप की, ये दो लोगों के सैंडविच के लिए, यानी कि इसमें आपके फोर स्लाइस ऑफ ब्रेड के हिसाब से आपकी मैंने क्वांटिटी बताई है। फिर मैंने क्या किया है, मैंने होल व्हीट की ब्रेड ली है। ये क्योंकि एक हेल्दीएस्ट ऑप्शन है, मल्टीग्रेन या होल व्हीट ब्रेड में आप अगर बात करें तो हेल्दीएस्ट ऑप्शन होता है, तो मैंने होल व्हीट की ब्रेड ली है और इसको बहुत ही जनरस अमाउंट में मैंने एक ब्रेड स्लाइस पे अच्छे से स्प्रेड कर लिया है और दूसरी ब्रेड स्लाइस को ऊपर से रखकर थोड़ा सा प्रेस कर दिया है ताकि ये दोनों आपस में थोड़ा सा स्टिक हो जाएं। फिर मैंने क्या किया है कि मैंने इस सैंडविच को देसी घी में बनाया है, क्योंकि वो बटर से भी थोड़ा एक हेल्दी वर्जन होता है। और ये मेरा जो देसी घी है ये भी मैं घर पर ही बनाती हूँ, अपने ही जो मिल्क की जो मलाई होती है उसको इकट्ठा करके, तो ये भी मेरा अच्छे से, मतलब मैं ये कह सकती हूँ कि ये प्योर है। तो मैंने ये लिया है, मैंने एक अच्छी सी क्वांटिटी, वैसे ये स्पून काफ़ी छोटी है लेकिन मैंने उसको अच्छे से भरकर पहले एक साइड पे लगाया, फिर मैंने दूसरी साइड पे लगाया, क्योंकि मैंने इसमें और कुछ ज़्यादा फैट ऐड नहीं किया है। जैसे कि अगर आप देखें तो मैंने जो हंकर्ड ली थी, वो भी मेरी घर पे बनी हुई थी तो मैंने वो भी लो फैट मिल्क से बनाई थी। मैंने पनीर भी जो बनाया था वो लो फैट मिल्क से बनाया था तो इसमें बहुत ज़्यादा फैट नहीं गई है। तो आप अपने अकॉर्डिंगली इसको थोड़ा चेंज कर सकते हैं या कि बटर में भी बना सकते हैं और चाहे तो थोड़े कम ऑयल में या ऑलिव ऑयल में भी बना सकते हैं। मैंने इसको ग्रिल पैन पे बनाया था, आप चाहें तो आप इसको टोस्टर में भी बना सकते हैं। फिर मैंने इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से क्रिस्प होने तक दोनों साइड से अच्छे से सेक लिया था। फिर मैंने इसको जब कट करके देखा, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा लग रहा था कि पता नहीं अंदर से ये कैसा हुआ होगा। वैसे मैं hung curd sandwich बनाती रहती हूँ, लेकिन मुझे अंदर से इसको ग्रीन कलर का देखने का बहुत मन कर रहा था। तो मैंने इसको फटाफट जब कट करके देखा तो ये दिखने में भी बहुत अच्छा लग रहा था और ये टेस्ट में भी बहुत अच्छा था। इसके साथ आपको कोई भी चटनी या डिप की ज़रूरत नहीं लगेगी, आप इसको ऐसे ही इंजॉय कर सकते हैं। So that's it for today. Hope you like my video. If you like my video, please consider subscribe to my channel. See you soon with another video. Till then, take care. Bye bye.